नमस्कार, राजस्थान में शारदा, सुजानगढ़ और राजसमंद की सीट पर उपचुनाव होने जा रहा है। आज के इस वीडियो के अंदर हम राजसमंद विधानसभा सीट की बात करेंगे कि यहाँ पर कौन सा कैंडिडेट जीत का परचम लहरा सकता है। आपको बता दें कि तीनों प्रमुख पार्टी congress, भाजपा और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने राजसमंद विधानसभा सीट पर अपना उम्मीदवार उतारा है। भारतीय जनता पार्टी की दिवंगत विधायक किरण माहेश्वरी के निधन के बाद इस सीट पर उपचुनाव होने जा रहा है। राजसमंद में इतिहास में पहली बार उपचुनाव हो रहा है। इस सीट पर congress के लिए अच्छी यह बात है कि congress उन्नीस सौ इक्यावन से अब तक कुल सात बार राजसमंद विधानसभा सीट पर जीत दर्ज कर चुकी है। वहीं भाजपा भी छह बार यहां पर जीत चुकी है। लेकिन congress के लिए बड़ी दिक्कत यह भी है कि congress पार्टी साल 2003 से लेकर 2018 तक लगातार चार चुनाव भारतीय जनता पार्टी के सामने हार चुकी है। इस तरीके से साल 2003 से 2018 तक चार बार भारतीय जनता पार्टी ने इस सीट पर शानदार जीत दर्ज की है। तो उसी तरीके से congress पार्टी ने भी साल उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर तक के लगातार चार बार राजसमंद विधानसभा सीट पर कब्जा कर रखा था। ऐसे में इस बार राजसमंद विधानसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव में इस बात पर सबकी नज़र टिकी हुई है कि क्या भारतीय जनता पार्टी पांच बार चुनाव जीतने का रिकॉर्ड बना पाएगी या फिर सत्ताधारी दल congress चुनाव जीत दर्ज करेगी। आपको जातिगत समीकरण भी बता देते हैं, जहां पर अनुसूचित जाति के वोटर सैंतीस हजार छः सौ चार हैं, वहीं कुमावत तीस हजार आठ सौ उनचालीस हैं, वहीं जाटों की संख्या बाईस हज़ार तिरपन है और अजाज की संख्या पंद्रह हज़ार सात सौ इकसठ है। गुजर वोट बैंक उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस हैं, ब्राह्मण वोट बैंक अठारह हज़ार आठ सौ बासठ है, जैनों की वोट बैंक सोलह हज़ार चार सौ बहत्तर हैं, वहीं राजपूत सोलह हज़ार चार सौ सत्तर हैं, मुस्लिम वोट बैंक चौदह हज़ार पाँच सौ तेरह हैं और तेली हैं जो सात हज़ार तीन सौ बयासी है। और कुल मतदाताओं की संख्या दो लाख इक्कीस हज़ार छः सौ दस है, जिसके अंदर एक लाख बारह हज़ार सात सौ अठारह पुरुष हैं, वहीं एक लाख अट्ठासी हज़ार बोरान में महिला हैं। इस सीट पर भारतीय जनता पार्टी और congress के अंदर कड़ा मुकाबला माना जा रहा था। इसी बीच राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के hanuman beniwal ने अपना कैंडिडेट उतार के इन सब का खेल बिगाड़ दिया है। अब बताया यह भी जा रहा है कि hanuman beniwal के कैंडिडेट उतारने से भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं, क्योंकि hanuman beniwal की राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी सबसे ज़्यादा वोट जो खाएगी वो भारतीय जनता पार्टी का खाएगी। इससे congress को फायदा मिल सकता है। ऐसे में यह भी बताया जा रहा है कि इस त्रिकोणीय मुकाबले में congress पार्टी यह सीट जीतने में कामयाब हो सकती है। हालांकि इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि congress और bjp के अंदर भयंकर टक्कर भी देखने को मिल सकती है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।